नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कबीर और तुलसी के राम में अंतर। कबीर दास जी के राम और तुलसीदास जी के राम में क्या अंतर है। दोनों ने ही राम की मतलब श्री राम की स्तुति की है, परंतु दोनों के राम में जमीन और आसमान का अंतर है। ये प्रतियोगिता परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो मैंने एक तरफ लिख रखा है कबीर के राम और एक तरफ है तुलसी के राम। तो हम देखते हैं कबीर के राम में पहला अंतर। कबीर का राम नाम से तात्पर्य निर्गुण ब्रह्म से है, यानी कि कबीर दास जी ने राम की स्तुति तो की है, परंतु इनके जो राम हैं ये निर्गुण ब्रह्म है, मतलब न दिखने वाले ईश्वर। तुलसी के राम का रूप सगुण साकार है, अर्थात जो तुलसीदास जी के राम हैं उनका रूप, रंग, वेश, भूषा सब हमें दिखाई देती है, परंतु जो कबीरदास जी के श्री राम हैं वो हमें दिखाई नहीं देते, वो निर्गुण हैं। दूसरा अंतर हम देखते हैं, कबीर के राम का कोई आदर्श नहीं है, यानी कि साहित्य में हमें इनके दोहों में, चौपाइयों में, साहित्य में हमें कहीं पर भी राम का आदर्शवाद दिखाई नहीं देता है, यानी कि जो कबीर के राम हैं इनका कोई आदर्श नहीं है। जबकि तुलसी के राम आदर्श की जीती जागती मूर्ति हैं, यानी तो तुलसीदास जी का साहित्य है जो उन्होंने राम को समर्पित होकर लिखा है, उसमें राम की एक आदर्शमय मूर्ति दिखाई देती है जो भारत के लोगों को समय समय पर ज्ञान देती रहती है और आदर्शवाद की प्रेरणा देती है। अगला है जो तीसरा अंतर है, कबीरदास के राम कभी भी कोई अवतार धारण नहीं करते हैं। जो कबीरदास जी के निर्गुण ब्रह्म राम हैं वो कोई भी अवतार धारण नहीं करते हैं, जबकि तुलसीदास जी के राम जब जब धरती पर अनाचार अत्याचार उत्पन्न होता है, फैलता है, तब तब वे अवतार लेते हैं। यानी कि कबीरदास जी के राम कभी अवतार नहीं लेते हैं और तुलसीदास जी के राम पृथ्वी पर अत्याचार बढ़ने पर कभी राम के रूप में, कभी कृष्ण के रूप में, कभी वामन अवतार के रूप में, कभी नरसिंह अवतार के रूप में अवतरित होते रहते हैं। फिर देखते हैं कबीर के राम में चौथा अंतर, कबीर के राम कोई लीला नहीं करते हैं। कबीरदास जी के जो राम हैं वो कोई भी लीला नहीं करते हैं, जैसे बाल लीला, सखा लीला, वात्सल्य लीला, इस प्रकार की लीला नहीं करते हैं। जबकि तुलसीदास जी के राम नाना प्रकार की लीला करते हुए हमें राम लीला में दिखाई देते हैं, कृष्ण लीला में दिखाई देते हैं और नरसिंह लीला में दिखाई देते हैं, वामन अवतार में दिखाई देते हैं, मतलब नाना प्रकार की लीला करते हुए दिखाई देते हैं। तो यही हुआ कबीर के राम में और तुलसी के राम में अंतर। धन्यवाद।